करें से अपर से यह डाया पार प्रोपटी करें सबहने वाले कि मियाइश यह मते रुचे करेंग है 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 तो यह आगे हुँ दोस्तो अपने सैंपल एच के संपल वाला है जो इसका प्लाट साइज है वो हंड़गज है यहां सो गज के प्लॉट इरे भी बना हुआ फ्लैट है यह हम आपको दिखा रहें ग्राउंड फ्लोर एक फ्लोर पे दो ही फ्लैट होने वाले यह देखिए दोनों फ्लैट की इंट्रेस है जो आपका फ्रंट डॉर होने वाला है वो एट फिट होने वाला है तो चलिए फिर जलते हैं फ्लैट के अंदर आपको उन्दर के व्यू दिखाते हैं तो यह दोगे थे लिए बहुत अच्छा वारे दोर लगा हुए है कि यह मरा फ्रंट डॉर है जो एट फिट चाल बना हुआ है तो फ्रेंट में आती ही दोस्तो हमारी की घिशन है और ड्राइंग डाइनि का जो दोस्तों ऑने वाला है वो 20airy 10 का ड्राइं डाइनिंग होने वाला है और इसके साथ ही नगेन है किचन है तो जो हमारी किचन का साह 15 पडा बारہ 뭐 आठ वई बादर तो बहुत दोस्तों वाइड किचन होने वाली है बिल्कुल आपको as it is fully furnished kitchen मिलेगी यह देखिए आपको यह सारे soft closer बने हुए आपकी चिमनी की space सारी kitchen आपको as it is ऐसे मिलने वाली है पीछे आपकी दोस्तों washing area भी है आपको भी दिखाओंगा तो यह आपको as it is मिलने वाली है sanitary fitting sink आपको as it is सारे मिलने वाले है तो यह देखिए दोस्तों sink बहुत अच्छी quality की होने वाली है तो मैं आपको दिखा देता हूं इसमें dry wet का concept है यह देखिए ऐसे करके आप इसको dry wet as concept से यूज कर सकते हैं यह आपकी kitchen है यह आपकी दोस्तों इसमें chimney की space है cupboard आपको as it is fully furnished kitchen मिलने वाली है यह देखिए बहुत दोस्तों space आपको मिलती है क्योंकि kitchen में बहुत ही चोटा-चोटा समान होता है आपको जो रखने के लिए यहाँ भी आपको सारा समान आपका set हो जाएगा यह सारी kitchen आपको soft closer के साथ मिलती है यह देखिए तो सारे soft closer है तो पीछे भी आपको erodility area मिलता है मैं आपको वह भी दिखाता हूँ यह देखिए यह दोस्तों आपका पीछे का area जिसको washing area ऐसे washing area यूज़ करेंगे जो इसका size होने वाला है वो है 11-5 का size होने वाला यह देखिए आपकी washing machine के लिए already fitting हुई हुई है tap already लग चुकी है तो यह आपका washing area होने वाला है जो first floor होगा जा second floor होगा उसको यहाँ पे balcony मिलेगी और जो ground floor है उसको as a washing area मिल देगा तो यह हमारी fully furnished kitchen जो आपको मिलने वाली है इसका जो kitchen का size होने वाला जैसे मैंने आपको बारा होने वाला है तो देखिए कितनी अच्छी दोस्तों kitchen बिलुकर आपकी white और drying dining area आपका बहुत अच्छे configuration में आपको मिल रहा है ब्राइड डाइनिंग का size है वो 10-20 का मिल रहा है तो इसी के साथ ही मारा पहला bedroom है यह देखिए wooden style इसमें टाइल दी गई है तो यह देखिए बैड लगने के बाद भी आपका बहुत अच्छा space है at least 4 foot की space बज़ जाती है बैड लगने के बाद भी जो इस bedroom का size है वो है 11 व यह मिल जाता है आपको यूपीवीसी यहां पर आपको मिल जाते हैं आपके cabinet TV cabinet मिल जाती है और यहां पर आपके cupboard मिल जाते हैं तो यह cupboard जो मिलते हैं आपको sliding door के साथ मिलते हैं यह दिखिए स्लाइडिंग डूर के साथ आपको cupboard मिल जाते हैं और पूरा full height cupboard मिलते हैं ताकि आपको storage का कोई issue ना रहे और इसके साथ ही जो हमारा attached है वह वाश्रूम तो यह दिखिए कितना अच्छा वाश्रूम है आपकी vanity लगी हुई है आपकी सारी sanitary fitting हो रखी है तो यह जो वाश्र का साइज है यह है छे वाई पांच आपका ventilation का point है तो बहुत अच्छा दोस्तों वाश्रूम बना हुआ है कि वैनिटी कितनी अच्छी लगी हुई है तो यह था हमारा first bedroom जिसका attach washroom और cupboard अब चलते हैं हमारे second bedroom में यह हमारा फिर से ड्राइंग डैनिंग अरिया आ गया ड्र आपको कबर मिल जाते हैं और आपका dressing area बना हुआ यह यह आपको कवेज़ीज बिलेगा तो इसमें आपको फुली दोस्तों जो भी आपको कवड दिख रहे हैं वह आपको एश E Tu Mile डिके केपनेट वह अब कराया है और इसके साथ you a kee ओर इसके साथ ही आपका आजाता है अटेवा अच्छा वाष्रोम है वाषून एला बहुत अच्छी टाइल लगी हुई है तो यह था हमारा टू भी एच के फ्लैट आपके जो स्क्रीन पे नंबर चल रहे हैं अगर आपकी कोई क्वेरी है फ्लैट को लेके आप हमें कॉल करें कभी भी आप हमें कॉल कर सकते हो फार्ट फिस करें क्योंकि बहुत ही अच्छे प् आपको टू भी एच के फ्लैट मिलने वाला है प्राइसिंग में दोस्तों नीचे डिसिशन बॉक्स में दे दूंगा आप वहां के एक बार चेक कर लें आपको वीडियो कैसी लगी फ्लैट कैसा लगा एक बार कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जितना हो सकता है वीडियो को अपने फ्रेंड और एल्टीजर शेर जरूर करें तो मिलते हैं फिर एक और वीडियो में तब तक आप देखते रही है और दोस्तों शेर जरूर करिए थैंक्यू